जिस तरह से बोला करते थे इंडी गठबंधन वाले, कुछ नए नए जो पार्टी बने हैं, ये सेमीफाइनल है तो क्या क्या है, बहुत सारी बातें बोला करते। इस उपचुनाव का रुझान बिहार के आने वाले भविष्य के राजनीति का रुझान बता रहा है। और हम चारों सीट पर चुनाव जीत रहे हैं, तीन पर तो हमारा करीब करीब जीत का घोषणा हो गया, और रामगढ़ पर भी मैं बोल रहा हूं कि मेरा दिल बोल रहा है शुरू के शुरू दिन से ही।
नमस्कार, मेरा नाम रोहित है, आप देख रहे हैं live cities. आपको बता दें कि बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव हुए थे और देखिए आज चारों सीटों पर मतगणना चल रहा है, काउंटिंग चल रहा है। देखिए कुछ ही देरों के बाद सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन देखिए अभी तक के रुझानों में चार सीटों में से तीन सीटों पर एनडीए गठबंधन पूरी तरीके से बढ़त बनाई हुई है। उसके बाद देखिए बिहार BJP के प्रदेश कार्यालय में जश्न का माहौल है, लड्डू बंटना स्टार्ट हो गया। सबसे पहले आपको वहाँ मैं तस्वीर दिखाएंगे कि देखिए किस तरीके से बिहार BJP के प्रदेश कार्यालय में जश्न का माहौल है, एक दूसरे को मिठाई खिलाया जा रहा है, लड्डू बांटा जा रहा है। सबसे पहले आप वो तस्वीरें देखिए किस तरीके से BJP के प्रदेश कार्यालय में लड्डू बंटने चालू हो गए हैं, कहीं ना कहीं जश्न मनने चालू चालू हो गए हैं। साथ ही साथ देखिए जिस तरीके से तीन सीटों पर लगातार एनडीए गठबंधन बढ़त बनाई हुई है। और वहीं अगर बात करें रामगढ़ सीट पर, देखिए वहाँ रामगढ़ सीट को लेकर भी जो बिहार BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं Dilip Jaiswal ने बड़ा दावा किया। और क्या कुछ कह रहे हैं Dilip Jaiswal, सबसे पहले आप Dilip Jaiswal के पूरे बयान को सुनिए।
देखिए, बिहार में जब से हरियाणा चुनाव का Result आया, उसके बाद से जनता के और मतदाता के अंदर ये परसेप्शन बना कि जो थोड़ी बहुत कमी नरेंद्र मोदी जी के और लोकसभा चुनाव में कमी रह गई, जनता अपने आप में इस बात को लेकर के एनडीए के प्रति कटिबद्ध हो गई। और इस बार हम चार सीट में मात्र एक सीट हमारा सीटिंग था इमामगंज का, और तीन सीट पर बरसों से उन लोगों का राज चल रहा था। और जिस तरह से बोला करते थे इंडी गठबंधन वाले, कुछ नए नए जो पार्टी बने हैं, ये सेमीफाइनल है तो क्या क्या है, बहुत सारी बातें बोला करते थे। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, इस उपचुनाव का रुझान बिहार के आने वाले भविष्य के राजनीति का रुझान बता रहा है, और वो भी मगध और शाहाबाद की धरती पर। अगर ये चुनाव उत्तर बिहार में हुआ होता तब शायद मैं इतना जोर से नहीं बोला होता, लेकिन मगध और शाहाबाद की धरती ने अब इस बात को मान लिया कि अगर सुकून चाहिए, विकास चाहिए, शांति चाहिए, सौहार्द वातावरण चाहिए तो नीतीश कुमार जी और नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व का ही हमें सरकार चाहिए। और हम चारों सीट पर चुनाव जीत रहे हैं, तीन पर तो हमारा करीब करीब जीत का घोषणा हो गया। और रामगढ़ पर भी मैं बोल रहा हूं कि मेरा दिल बोल रहा है शुरू के शुरू दिन से ही कि मैं खुट्टा गाड़ करके वहां पर भी चुनाव जीतूंगा और चारों सीट जीत करके बिहार में आने वाला राजनीतिक भविष्य तय हुआ है।
झारखंड में स्थिति बदली हुई है, महाराष्ट्र में।
झारखंड में कोई स्थिति नहीं बदली हुई है। झारखंड में पहले सरकार जेएमएम की थी और आज हम वहां पर 32-33 सीट के आसपास ले आए हैं। 5-6 सीट इधर से उधर हुआ लास्ट में, तो आप भी बोलना अलग बात होगी। इसलिए झारखंड में एनडीए एकदम पूरा बहादुरी के साथ अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है और इस देश के अंदर जिसको आर्थिक राजधानी महाराष्ट्र को बोला जाता है, आपने देखा वहां पर दो तिहाई बहुमत से भी ज्यादा बीजेपी की सरकार बनी है। तो मैं ये कह सकता हूं कि आने वाला समय एनडीए, सिर्फ एनडीए, सिर्फ एनडीए।
सिर्फ एक बड़ी जिम्मेदारी आपको मिली, आप पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने और उसके बाद ही चुनाव हुआ, कितनी बड़ी चुनौती रही?
देखिए, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद मेरे दिमाग में एक ही बात था कि मैं अपने कार्यकर्ताओं के सम्मान को लेकर आगे बढ़ूं। और जब मैंने कार्यकर्ताओं के सम्मान को लेकर के आगे बढ़ा तो एक एक कार्यकर्ता जो कि किसी कारण से अपने आप को उपेक्षित भी महसूस कर रहे थे, इस बार पूरे बिहार में भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ने ठाना है कि 2025 में एनडीए की सरकार बनानी है। तो ये हमारा दूसरा कि एनडीए गठबंधन, एनडीए गठबंधन के जो हमारे दल हैं, जो नेता हैं, एक होकर के दिन रात मेहनत किए। और ये भी आगे के लिए सबको संदेश है कि रोज रोज बोलते हैं, लेकिन आज उनको ये करारा तमाचा है कि एनडीए एक है और एनडीए एक है तो हम सेफ हैं। धन्यवाद।
तो अभी आपने देखा जो बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं Dilip Jaiswal, देखिए रामगढ़ सीट को लेकर भी बड़ा दावा करते नजर आ रहे हैं और ये भी बोल रहे हैं कि लास्ट लास्ट तक देखिएगा जो रामगढ़ के नतीजे होंगे वो पूरी तरीके से बीजेपी और एनडीए गठबंधन के पक्ष में होंगे। तो कहीं ना कहीं देखिए आज बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव हुए थे और उपचुनाव के बाद देखिए आज चारों सीटों पर मतगणना हो रहा था, यानी कि काउंटिंग हो रहा था। वहीं अगर बात करें तो देखिए चार सीटों में से तीन सीटों पर एनडीए गठबंधन पूरी तरीके से बढ़त बनाई हुई है। बात करें बेलागंज सीट से तो देखिए पूरी तरीके से बढ़त बनाई हुई है। वहीं अगर बात करें तरारी से तो देखिए तरारी से जो बीजेपी के कैंडिडेट थे वो देखिए जीत भी हासिल कर लिए। साथ ही साथ वहीं अगर बात करें इमा, इमामगंज सीट से तो देखिए वहां से भी जो एनडीए गठबंधन के जो उम्मीदवार थे वो देखिए लगातार बढ़त बनाए हुए हैं। और वहीं यहाँ पे जो रामगढ़ सीट है उसको लेकर भी जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने बड़ा दावा किया और साफ साफ कहते नजर आ रहे हैं कि जीतेंगे। साथ ही साथ ये भी कहते नजर आ रहे हैं कि मेरा आना बीजेपी के लिए, बिहार बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा शुभ रहा कि हमने आया और जिस तरीके से लोग इस उपचुनाव को सेमीफाइनल के रूप में देख रहे थे, तो जिस तरीके से सेमीफाइनल में एनडीए गठबंधन ने पूरी तरीके से बढ़त बनाई है, जीत हासिल करने जा रही है, तो कहीं ना कहीं आने वाले 2025 का जो चुनाव होगा उसमें भी पूरी तरीके से जो एनडीए गठबंधन होगी वो परचम लहराएगी। देखिए साथ ही साथ जो Dilip Jaiswal है ये भी कहते नजर आ रहे हैं कि इमामगंज तो सीटिंग सीट था, लेकिन उसके बाद जो सीटें थी यानी कि तरारी जो सीट थी, बेलागंज सीट थी, ये ऐसी सीट थी जहां पर वर्षों से कभी दूसरे लोग यहां से जीते जीतते आ रहे थे, लेकिन अब जो इंतज़ार था वो ख़त्म हुआ और ऐसे में अब तरारी में भी और बेलागंज में भी देखिए पूरी तरीके से जो एनडीए गठबंधन है वो बढ़त बनाई हुई है और कहीं ना कहीं देखिए चार सीटों पर जो उपचुनाव हुए थे और आज देखिए मतगणना हो रहा है, काउंटिंग हो रहा है, लेकिन अभी तक के जो रुझान है उसमें देखिए बीजेपी के प्रदेश कार्यालय में जश्न मनने लगे हैं, मिठाइयाँ बट रही हैं। हमने आपको तमाम तस्वीरें दिखाया किस तरीके से बिहार बीजेपी के प्रदेश कार्यालय में जो बीजेपी के कार्यकर्ता है वो जश्न मना रहे हैं, एक दूसरे को मिठाई खिला रहे हैं। और देखिए तीन सीटों पर यानी कि इमामगंज, बेलागंज और तरारी, तरारी में तो बीजेपी ने जीत हासिल कर ली है, हालांकि इमामगंज और देखिए बेलागंज में लगातार बढ़त बनाई हुई है और वहां से भी एनडीए गठबंधन की जीत होनी तय है। साथ ही साथ देखिए रामगढ़ सीट को लेकर भी लगातार वहां से जो बीएसपी के कैंडिडेट हैं वो आगे चल रहे हैं और वहीं देखिए रामगढ़ सीट को लेकर भी जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं Dilip Jaiswal ने बड़ा दावा किया है और साफ साफ कहते नजर आ रहे हैं कि रामगढ़ सीट भी पूरी तरीके से एनडीए गठबंधन के हाथों में आएगी, एनडीए गठबंधन की जीत हासिल होगी। और भी क्या कुछ कहना था आपने तमाम चीज़ें इस वीडियो में देखी है। बस इस तरह की तमाम खबरों के साथ जुड़े रहें, तब तक के लिए धन्यवाद।
जिस तरह से बोला करते थे इंडी गठबंधन वाले, कुछ नए नए जो पार्टी बने हैं, ये सेमीफाइनल है तो क्या क्या है, बहुत सारी बातें बोला करते। इस उपचुनाव का रुझान बिहार के आने वाले भविष्य के राजनीति का रुझान बता रहा है और हम चारों सीट पर चुनाव जीत रहे हैं। तीन पर तो हमारा करीब करीब जीत का घोषणा हो गया और रामगढ़ पर भी मैं बोल रहा हूं कि मेरा दिल बोल रहा है शुरू के शुरू दिन से ही।